कि आप सभी प्रतिभागियों का उपस्थित विद्वानों का हार्दे कभिनंदन है इंस्टीट ऑफ एप्लाइट संस्क्रिट शास्त्रिय नॉलेज इस नई संस्था की ओर से कि आप सभी का हार्दे कभिनंदन है इसकी प्रथम जो यह चर्चा है परिचर्चा है इसमें आप सभी का हार्दे कभिनंदन और स्वागत है और सीथे विशे की ओर अग्रेसर होते हुए आप लोगों से मैं लगभग अगले 15-20 मिनट कुछ चर्चाएं करूंगा और फिर उसके बाद आपके सुझाव आपके कमेंट्स और बाकी सब चीजों को जिस तरह के भी विचार होंगे और जितने भी विविधायाम होंगे उ इससे पूर्व यह मैं सपष्ट कर दूं कि यह जो भी मैं आप लोगों के साथ सांजा करना जा रहा हूं इसका जो केंद्र है केंद्र तो शास्त्र ही है संस्कृत शास्त्र हैं और उसके साथ दो बातें और हैं जिसको हमें ध्यान में रखना होगा कि हम शास्त्र के साथ य हम इस संस्थान में बाच्चीत करेंगे हैं या जो भी हमारा डुश रहेगा जिसके योजना बनेगी उसमें केंद्र में रहे और उसके साथ तो इसके दो पंक रहेंगे वो युक्ति और अनुभव रहेंगे और जिसे की जो हम करना चाहते हैं उसको हम प्रभावी रूप से और प्रमानिक रूप से कर भी सकें और वो सारा का सारा उपियों की हो जैसा कि आप विशय देख रहे हैं आज हमने जो विशय रखा है वो विशय रखा है वर्ट इस एप्लाइट संस्कृत शास्त्री नॉलेज और अनुप्रयुक्त इस संस्कृत शास्त्री ज्यान से हमारा अभिप्राई क्या है हम क्या कहना चाहते हैं और इसे क्रियानवित कैसे करना है इस सारे विशय को लेकर के हम यह चर्चा करने जा रहे हैं अब इसमें आप यह देखिए कि यहां केंद्र में संस्कृत शास्त्री ज्ञान को रखा है यह हमारा मूल आधार है अनुप्रियोक्तता शब्द को हम पहले प्रियोक्त कर लिया है हमने एप्लिकेशन जिसका रथ है दो शब्द और उसके साथ हमें ध्यान रखने हैं कि अनुप्रियोक्त तब होगा जब उसकी कोई उपयोगिता होगी उसकी यूटिल्टी होगी और उसकी कोई संगत्ता रेलेवेंस होगी तो जो कुछ भी संस्क्रित शास्त्री ज्यान है संस्क्रित शास्त्र तो हैं उन पर कोई आपत्ति आक्षेप नही अपने विश्य को चुना है और इसी के आधार पर हमने आगे की सारी कारी योजनाएं आर्मित करनी हैं अब आप यह जानते हैं कि जब हम संस्कृत शास्त्र की बात कर रहे हैं तो उसको हमें स्थापित कहां करना है तो दो उसमें बाते हैं एक और इंडिया खड़ा है और एक और भारत है और ये बात आप सभी जानते हैं कि कॉंस्टिचूशन ने भी आपको यही काहा है हलांकि उन्होंने मिलाने की कोशिश की है कि इंडिया दैट इस भारत करके आर्टिकल वन में लेकिन वो मिक्स्चर होने की वजाए वो कुछ का कुछ कंफ्यूजन में चला गया है और बहुत सारी बातें जो हैं वो क्यास में हमें जिसकी अभिव्यक्ति हमें प्रजा के लोगों के विवहार में दिखाई देती है तो एक तरह से इंडिया और भारत के बीच में जो भारतिये द्रिश्टिकॉंट से जीवन जी सकें और लोग मंगल हो ऐसी हमें अपेक्षा के साथ इस सारे बिश्यकों को देखने और समझने का प्रयास करेंगे अब आप देखिए कि सबसे पहले जो संस्क्रिशास्त्रों की चनौती है जो मैं आगे भी बात कहता हूँ समान्य रूप से हम सभी जानते हैं कि जितने भी मूले लिए गए वो वेस्टरि emphasize बारति मूले एक भी नहीं अभी तक आप सभी जानते हैं कि इसमίν एक भी भारति मूले नहीं है तो उस ऐसा समिधान जिसके सांस्कृतिक आधार नहीं है या तो हम उसको सांसिए प्रदान करें अपने शास्त्रों के आधार पर नहीं है और अगर बहुत दुसाहस कर सकते हैं तो उसको हम जो अभीष्ट परिवर्तन हैं उन परिवर्तनों को लाएं दूसरा मैं बहुत संख्षेप में और बड़े तीवर्ता से आगे चलना चाहता हूं क्योंकि पंद्रा लगभग पंद्रा बीस मिनट का यह बक्तव्य हो जाएगा ताकि उसके बाद आप लोगों की ओर से जो भी सुझाव या अलोचनाएं हैं उसको हम टेक अप कर सेगें दूसरी जो सबसे बड़ी चनौती आपके सामने आती है संस्कृत शास्त्रों की बात करते हुए और परंपरा की बात करते हुए आपकी इंडिस्ट्री कॉमर्स और ट्रेट क्योंकि यहां जो प्रियुक्त होने वाली भाशा है उसमें संस्कृत का कहीं कुछ थान अभी तक सब्सक्राइब तो नहीं बन पाया लगवग पिछले 87-85 वर्षों में हम लोग संस्कृत को इस रूप में स्थापित नहीं कर पाए कि इंडिस्ट्री कॉमर्स और ट्रेट भी इसकी डिमांड करें या वो अपनी पॉलिसी इसके आधार पर बनाएं या इसके आधार पर वो अपनी बारता या दंड नीति का प्रियोग करें तीसरी और आपका जो है वो पार्लियमेंट है हलांकि यह पुराना चित्र है लेकिन न्यू पार्लियमेंट में फिर भी उन्होंने कुछ प्रियोग करने की कोशिश की है जैसा कि आज ही जो है हमने न्यूस पेपर में संस्क्रिश सभाहर होता है वहां पर संसंधी शास्त्री मर्यादा था का कोई ही कोई संबंद आपको नहीं दिखाई देना है जबके आप कह रहें हैं कि वह भारत की संसद्द है और संसद में संसदिय क्या होंगी कि या हमने कभी उस तरह से विचार करने मा प्रयास मिंदा कि सभा और समिती का लेकिन हमने उसको कभी इस तरह से प्रियोग नहीं किया और ना ही हमने कभी ये कहने का साहल किया कि भई संसर जो है लोग सभा और राचे सभा जब शब्द प्रियोग कर रहे हैं तो सभा और समिती शब्द क्यों नहीं हमने प्रियोग कर लिए या उन दोन जुडिश्री अगर आप लोगों को कहीं ध्यान हो तो एक लगभग लगभग 25 साल पहले 25 या 20 साल पहले एक सुप्रीम कोट का निर्ने था कि जब भी किसी इंडियन कॉंस्टिचूशन है इसके हिंदी तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब भी आप अपनी भाशा के शब्दों को यहां लाएंगे तो उनका जो संदर्व होगा उनका जो reference point होगा वो आपका British या Oxfordian viewpoint होगा वहाँ से आपके जो भी शब्दावली होगी वहाँ से नियंत्रित होगी आप चाहे कितने ही आप भारतिय शब्दों का प्रियोग कर लें और मुझे लगता है कि यह बहुत बड़ा दुर्भाग्य है तो यह भी हमारी एक चुनौती है जिसे आपको और हमें ध्यान रखना है और इन आरूपों की मैं आप लोगों से होने का आक्षेव करते हैं जाती सिर्फ कास्ट के साथ उसको आइडेंटिफाई करके जैसे कि मनुस्मृती के प्रती बड़ा एक दुराग्रह रहता है जैसे लगता है कि उसमें सिर्फ जाती ही जाती है और कुछ है कि पाखंडता का आक्षेप लगता है यही सारे आक्षेप हैं इन से जादा आक्षेप ना तो आज तक किसी liberal के पास हुए ना सिकुलर के पास हुए ना जो और तरह के लोग हैं तो इन सब आक्षेफों का भी हम समय समय पर जो है उत्तर और प्रत्युत्तर देते हैं और दिये हैं लेकिन इनके इनको जो है वह में स्ट्रीम से हटा करके जो सखारात्मक मुल्य हैं उनको स्थापिक करना दूसरी और एक और बड़ा सुंदर आक्षेफ लगता है जो मुझे लगता है कि जिसको हमें बहुत गंभीरता से लेना चाहिए वह कि संस्कृत शास्त्रों के बारा बारे में यह कहा जाता है कि संस्कृत माइंट सेट हैस फिल्डिन अब्जोवेशन क्योंकि जब करने लगते हैं तो हमारे उपर सीधा यह एक बात कही जाती है कि संस्कृत शास्त्र हैस फिल्डिन ऑब्जोवेशन इट फॉलोड नो experimental approach इसलिए अब आप समझ सकते हैं कि जब हम applied की बात करते हैं तो उसका मतलब क्या है कि उसका experimental aspect बहुत ज़रूरी है तीसरा जो आक्षेप लगता है वो है इस इंप्रैक्टिकल कि यह इंप्रैक्टिकल है और चौथा जो है इस डॉमिनेटिट बाय सुपरस्टीशन तो यह जैसा कि वह मैंने आपसे पहले भी कहा है कि अंधविश्वासों से भरपूर है ऐसा उनकी मा सब्सक्राइब है कि हम इसको चुनौती दें और इसका खंडन करें अब इसी बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हुए है कि एक हमने सर्वे किया था लगभब साल पहले हलांकि यह सर्वे यहां पर आप देख पा रहे हैं किया गया था लगभब 1525 हलांकि इसकी अब ज तो स्लेबस हम लोग पढ़ा रहे हैं यहां नए स्लेबस बनाने की बात कर रहे हैं उसको किस तरह से जो है रोजगारों मुखी या वैज्ञानिक या वैवसाइक या आदुनिक किया जा सकता है यह सारा उसको लेकर करके काफी सारे प्रश्न थे और उन प्रश्नों के उतर थी तो यह जो तरीका कि तरीके का मुझे लगता है कि हमें उपर उपियोग करना चाहिए अपने संस्टित से बसक्राइब करें पर्योग करना चाहिए कि हम में कि इसमें अध्यापक विद्यार्थी जनसमाने Об利är डा मिले की हैं पूरी की पूरी प्रश्नवली दी थी और उसमें से जो अन्तिम प्रश्न था 25 जो प्रश्न है उसमें था कि क्या आपने कभी कोई संस्क्रिट शास्त्राधारित सामाजेक आर्थिक राजनैतिक शेक्षनिक आधी-नीति निर्माण करके भारत्ष सर्कार या राज्य सरकार को प्रस्तुत किया है और आप ये देखिए कि कितना बड़ा नोग है यानि कि हम लोगोंने कभी इस बात का प्रयासी नहीं किया कि जिन शास्त्रों को हम विवारिक कहते हैं जिसको हम माननेता इतनी देते हैं जिसके प्रतितना अग्रह है उसके आधार पर हमने कभी समाज रचना करने का साहस ही नहीं किया सोचा ही नहीं बिचार ही नहीं किया तो ये बड़े दुर्भाग्य की बात है तो इस बात को ध्यान में रखते हुए अब मैं सिधे वीशे की जो आता हूं मैं प्रश्न अभी बाद में लूँगा पहले एक बार सारी चीजों को इंटर्ड्यूस कर दें और फिर उसके बाद भी विल हैव ओपन हाउस डिसकेशन क्योंकि तभी हम आगे का निर्णे कर पाएंगे कि आगे हमने क्या करना है और किस दिशा में काम करना है और कैसी संभावना इसमें हमारे पास उफलब्द हैं आप देखिए कि मैं आपके साथ जो सांचा करने जा रहा हूं यहां पर मैंने अभी केवल नौ विशे लिए हैं केवल इंटर्ड्यूस करने के लिए जैसे कि संस्कृत शास्त्र आधारिच सुशासन तंत्र का उल्ट करेंगे हम मोधी की बात करते हैं कि मोधी गुद गवर्नर वोड गुद गवर्नर और हम गुट का एविए मानि अटल जी के जन दिन पर मनाते हैं लेकिन हमने संस्कृत शास्त्र के अधार पर कभी कोई गूडट गूष्प का एक को प्राजी बनाया या या नहीं ब से पढ़ाते हैं और बड़ा जंडा उसका उठाते हैं कभी हमने अपने शब्दावली में अपनी परंपरा अपनी संस्कृति के अधार पर human rights को define किया और क्या उसका प्रारूप बनाया फिर उसके बाद कि उसके आधार पर आप क्या कर सकते हैं किस तरह की रिजर्ट्स ले सकते हैं और किस तरह की जो counseling है वो आप कर सकते हैं या किस तरह के आप जो नीती निर्देश दे सकते हैं इसी तरह से कालिदास को ले करके हम लोगों ने प्रयोग करने की कोशिश किये है कि कालिदास as a theorist and practitioner of gross national happiness index economics के लोग करते हैं well-being economics की बातें करते हैं लेकिन कालिदास को अगर हम इस द्रिश्टिकोंड से पढ़ाएं कि उसने किस तरह से जी यह नहीं चाई जो है उसको प्रपूस किया है केवल उसने कुछ लोक ही नहीं लिखे केवल उसने चंदी नहीं लिखे मैं नहीं दी है बलकि उसमें एक व्यभार परक हमें व्यवस्था दी है इसी तरह से एक और चीज जिससे मैं आपको परिचित कराऊंगा लगवर दस मिनट में बहुत तेजी के साथ कि इंडिजिनियस मॉडल ऑफ क्रिटिकल थिंकिंग थ्रू गेमिंग टेक्नीक्स फॉर चिल्डरन यह क्या था कि जो मीडिया लिट्रेशी जो मास कम्मुनिकेशन के लोग है मीडिया लिट्रेशी एक नयाब इसे पढ़ाते हैं लगवर पिछले साथ-8-10 साल से उस उसमें क्रिटिकल थिंकिंग का एक टॉपिक है उसको हमने कोशिश की विक्सित करने की विताल पंचवीन शती के अधार पर कि जिसको ध्यान में रखते हुए जो है वो बच्चों के कारिशाला लगाई जाए और उनको ट्रेनिंग दी जाए कि क्रिटिकल थिंकिंग कैसे कर उसमें किस तरह से वो लोग आपसे विचार्ते हैं कव्वा और उन्लू जो है वह अपने मंत्रियों से सला मिश्वरा करते हैं और किस तरह से उससारे कव्लिक को मैनेज करते हिसी तरह से एक जोह हमारी और बड़ी चुनौती थी वो थी कि शहित्य शास्त्रहेक है अधार प बनाने की कोशिश की और इसके उपर विचार करने की कोशिश की क्योंकि साहित्य शास्त्र तो हम सभी पढ़ा रहे हैं लेकिन हमने कभी इस बात का प्रयास ही नहीं किया कि हम इस बात को समझें कि उस साहित्य शास्त्र को बदलते हुए एंटर्टेन्मेंट इंडिस्ट्री के साथ कैसे जोड़ें या उसके आधार पर उसका मुल्यांकन करके हम भी जो है हमारे चात्र या हमारे बाकी साथी लोग अपने अपने आर्टिकल्स जो है वो अख़बारों में दें इसी तरह आठवे नंबर पर जो मैंने टॉपिक लिय क्या है वह त्री स्वशक्तिकरन का बुमेन इंपॉर्मेंट जिसे आप कहते हैं जबकि बुमेन इंपॉर्मेंट और स्थ्री जो है वह दोनों बहुत अलगलग हैं लेकिन हमारे पर्सेप्शन उसके बारे में क्या है उससारी भीश्य को हमने इसमें लिया और जो नौवा और आखरी जो है वो है मीडिया लिट्रेसी जिसको की भगवत गीता के अधार पर कि मीडिया लिट्रेसी के लोगों को मास कम्मुनिकेशन के लोगों को भगवत गीता से क्या सीखना चाहिए और कैसे सीखना चाहिए कैसे उसका प्रैक्टिकल यूज करना चाहिए यह एक विशे लिया है तो मैं I will just run through this all these slides तो इसलिए थोड़ा सा focus हो करके देखेगा मैं ज्यादा उसमें नहीं जा रहा है क्योंकि समय जो है वह already मैंने जो है वह बंदराइक मिनट ले लिए हैं तो लेकिन मैं कोशिच करूँगा कि मैं बिल्कुल बहुत जल्दी जल्दी आप लोगों को यह थोड़ा सा बता सकूँ और फिर उसके का जो परिणाम है वो क्या होता है यह वह है अब मैं पढ़ नहीं रहा हूं लेकिन आप लोगों को साथ शेयर कर रहा हूं अब मोदी की तालमेल देख पाता हूं जिसका मैं प्रियोग आपको आगे चलके दिखाता हूं कि यह देखिए कि यहां पर हमने संस्कृत शास्त्र एक लिया है किरात आर्चुनियुन अब किरात आर्चुनियुन के आधार पर आप उसकी सुशासन तंत्र को देखिए तो हम यह जानना चाहते हैं कि क्या शासन विवस्ता प्रजा रंजन पर आधारित है राइं हूं अपके अधिकारी इस के भी वहीं से है केवल अपनी और से हमने क्या किया है क्या लगा दिया है sulfur लगा दिया तो इस तरह से क्या शासंस केवल से चलाया जाता है तो इस तरह के जो हम लोगों ने चीजें ली है और इसके आधार पर हमने मुल्यांकन करके एक रिपोर्ट बनाने का प्रयास किया है तो इसको एपलाइड कहने का हमारा परपस है तो यह केवल मैं आपको दिखा रहा हूं इ केवल एक ही नहीं है कि हमने एक ही प्रश्णावली बनाई रामाण के अधार पर भी प्रश्णावली है उसी तरह से महाभारत के अधार पर भी प्रश्णावली आप देख सकते हैं जिसके अधार पर मुल्यांकन कर सकते हैं इसी तरह शुकनासों पुदेश के आधार पर भ जो है हम कहीं न कहीं तो कुछ न कुछ तो सुस्थापित होंगे इसी तरह से आप संस्कित पैराडाइम्स ऑफ फ्यूमन राट्स उसमें जब जैसा कि मैं पहले भी आपसे कह रहा था कि हमें सबसे पहले दूसरों को चुनौती भी देनी हैं चुनौती दें और चुनौती दे अर्व किया है क्या ऐसा हमने कभी को प्रियोग किया हमने कभी सोचने की कोशिश की या वो कैनेड़ा के लोयर ने जो बनाए हमने उसके अपने संदर्व क्यों नहीं दिए या अपनी भाषा और संस्विती से इसको रिप्लेस करने की कोशश क्यों नहीं है missing चैकर प्訴 to run through all this ताकि आप लोगों को एक आइडिया दे सकूं कि जिसको मैं एप्लाइड कहने की बात कर रहा हूं कि वह एप्लाइड क्या है यह इसलिए वहां पर बात करनी जरूरी थी क्योंकि इस तरह से वहां पर ट्रीट किया जाता था लोगों को इस तरह के परिणाम तहां थे और यह फंडमेंटल राइड भी इसमें सारे आ जाते हैं और आपके डिरेक्टिव प्रिंसिपल कॉंस्टिटूशन के वह भी इसमें आ जाते हैं और यह केवल एक पेज में है आपको उतना बड़ा कुछ पढ़ने की करने की जरोत ही नहीं है और यह इसके प्रिशिक्षन की त कहते हैं एप्लाइड इंडियन साइकॉलिची यह उसकी बात है और इस एप्लाइड इंडियन साइकॉलिची में आप देखिए कि सबसे आसान तरीका क्या है अपने का मुल्यांकन करना कि सबसे पहले हम अपना मुल्यांकन करना सीखें कि हमारी परस्टनेल्टी हमारा विव structure है और इसमें आप evaluation जो करते हैं वो one to sixteen के scale पर करते हैं कमाल के बाद देखे one to sixteen के scale पर किसलिए क्योंकि सोला कला संपूर्ण जो है वो उसकी अवधारणा हमारे शास्त्रों में मिलती है अलांकि वो उसके कई आयाम है लेकिन उस एक से सोला का scale के उपर जब आप इसको करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको पता लगेगा कि आपको कितनी psychology में counseling की corrective methods की या अन्य उपायों की आवश्यक्ता है या नहीं है यह सारी बातें हमें यहां और यह कि इसके मुल्यांकन करने के questionnaires भी है जो कि संस्क्रिशास्त्रों पर अधारित है और इसके उत्तर जब मिल जाते हैं तो आप एक मुल्यांकन कर सकते हैं कि व्यक्ति अपने व्यक्तित्व का कितने प्रतिशक्त प्रियोग कर रहा है यह इसका सिध्धान पक्ष और विभार पक्ष है मैं उसमें नहीं जा रहा है यह इसके करने की आवशक्ता है क्योंकि अभी हमने बुद्धिजम और जैनिजम को एक्स्प्लोर नहीं किया है इस कांसलिंग में अपनी तरह की बहुत सुन्दर कांसलिंग है और विशेश रूप से जातक कथां से हमें देखने को मिलती है इसी तरह कालिदास को लेकर के आप देख स सकते हैं कि कालिदास जो है उसको हमने साबित करने की कोशिश की है कि वह ग्रॉस नैशनल हैपिनेस इंडेक्स के प्रस्तोता है कैसे हैं यह आप देखिए और गोल ऑफ सोसाइटी शुट बीदा इंटेग्रेशन आप मैटेरियल डेवल्पेंट विशाइक लोजिकल कुल्स सब्सक्राइब कर सकते हैं महां से आप उधारण ले सकते हैं तो उसमें नौव पॉइंट्स हैं नौव डोमेंज हैं जिसमें साइकलोजिकल वेल्बिंग हेल्थ यूज ऑफ टाइम कम्मुनिटी वाइटलिटी एड्यूकेशन कल्चर एंवार्मेंट गवर्नस और से उन्होंने अपने इन बातों को रखा है इन डोमेंस को प्रस्तित किया है यह सारा उस पर काम किया हुआ है तो मैं ज्यादा आगे और आगे अहां अब यह देख लीजिए कि क्रिटिकल थिंकिंग तुरू गेमिंग टेक्नीक्स फॉर चिल्टन एक हम लोगों ने कारिशा सब्सक्राइब में हैं उनका बड़ा सा योग रहा है मीडिया लिट्रेसी क्या होती है आदी आदी वह सब करके तो हमने इंजिन मॉडल ऑफ मीडिया लिट्रेसी पहले तो यह बनाया कि अनवेताब इधान और अभी तानवेवाद मैं शब्दा शब्दों में नहीं जा रह इंदो पर आधारित किये क्योंकि अगर आपने मिस इंफ़मेशन को डील करना है पार्शल इंफॉमेशन को मोट्यवेटेड इंफॉमेशन को एकसे इंफॉमेशनमें फेक news जिसे आप कहते हैं उन सब को अगर हैंडल करना है तो आपको न्याय शास्त्र और अनेक आत्वाद ये दो बातें अच्छे से पता हुनी चाहिए अब यह देखें कि यहां से हमने बच्छों को कहानिया सुनानी शुरू की और उनके रिस्पॉंस लेने शुरू किये और विताल पर जो है वो वक्षॉप भी कंड़क की कि पंचे तंत्र के इस हिसे पर किस तरह से जो है हम इसको मैनेजमेंट जो स्टडीज है उनमें इंट्रीज कर सकते हैं एक-एक को जो है उन्होंने डिटेल में लिया और उसको कैसे यूज करना है वाई देकर के समरी देकर के उसके और पूरे डिटेल है लेकिन मैं केवल आपको दिखाना चाह रहा था कि इस तरह से जो है यह चीज़ें अप्लाइट बनती है थर्ड स्टेजी फोर स्टेजी और फाइनली कौन-कौन सी और स्टेजी हैं इन सब बातों को और इसी तरह से आप देखें कि अप्लाइट संस्क संस्कृत शास्त्रों को किया इंडियन सिनेमा पर कि इतना कुछ हम नाटे शास्तर पढ़ा रहे हैं रस गंगाधर पढ़ा रहे हैं कावे प्रकाश पढ़ा रहे हैं तो उसके लिए भी कोशिश की थी 21 तरह से रस ध्वनी और वक्रूपति के आधार पर हम इन फिल्मों का इन सिनेमा का जो है वो मुल्यांकर करना सीखें और उसमें कमर्शल सिनेमा और संसिबल सिनेमा दो भागों में भी बांटा और उसमें रस नेता कथा बस्तू आधी-आधी यह सारी चीज़ें थी इसी तरह से जो होम साइंस के लोग हैं उनको संस्कृत शास्त्र क्या सिखा स सच्वेंगों सबस्क्ता है अगर आप देखें तो आप दोनों और देखें कि आपको बड़ा कलींग Ó अंतर दिखाई देता है भारतीय पद्यती में और दूस्तर वेस्टर पद्धिती में यूर्पन जो पद्धिती है ओर उसमें क्या कहां कहां से हमें डिच loves दिबाल धी जाए और की लोगों को संस्कृत शास्त्रों से यह सीखना चाहिए लेकिनने तभी हो पाएगा जब अधर्य संस्क्रइब के लोग वो हेडिव के लोगों को यह बता पाए कि यह यह रेलेवनटद पोर्शन से और यह आपकी समस्यों का समधान इसी तरह से सहत्तित्र में जो स्त्री स्वthen women to work बातें करते हैं यह सारी वीषू स्थे जिनको हमने लिया और उसमें किस प्रकार से भारती संदर्व में को देखना है और woman शोपत को वो स्री का प्रयायब जो मीडिया लिट्रेसी जिसके उपर बड़ा जोर है आज कर मीडिया और न्यूज पिपर इंडुस्ट्री में वह है कि उसको भगवत गीता से क्या सीखना चाहिए या भगवत गीता उसके लिए कैसे यूसफुल हो सकती है और वो क्या सिखाती है तो हमने एट पार जो है वो उनकी शब्दावली को भी रखा और शब्दावली के अधार पर फिर हमने एक एक्वेशन डिजाइन और डिवेल्प करने की कोशिश की कि जिसके अधार पर जो मीडिया लिट्रेसी के लोग है उनको इस तरह का विवहार अपने प्रियोग में लाना चाहिए इस तरह से मैंने आप लोगों के साथ सांजी की कि केवल आप लोगों को एक दिखाने के लिए था दिख दर्शन मात्र था कि इस तरह से एपलाइट का हमारा आइडिया है कि हम यह चाहते हैं कि जो भी शास्त्रों हो वो संस्कृति हो हमारे मूलें हो उनको हम व्यभार में लाएं अन् होते जा रहे हैं लेकिन वो कैसे होगा उसके लिए यह आवश्यक है कि हम उसको एपलाइट बनाएं उसकी को जो है वो साबित करें सिद्ध करें और एक चीज़ जो मैंने शुरू में भी कही थी कि जैसे कि मोदी गौवर्मनेंट ने जो है वो स्वच्छता सर्वेक्षन श कि हम उसमें कुछ ऐसे परडाइम या परामेटर बनाते जिसको मोदी गौवर्मनेंट या कोई भी यूज करते कि स्वच्छता का सर्वेक्षन करने के लिए यह यह पैरडाइम होने चाहिए यह या यह परामेटर होने चाहिए लेकिन वहां ने कभी किया नहीं जबकी हमार कि worड मीलाकर कि इस तरह के प्रियास हैं और भी बहुत फारी की चीजें हैं जिन तो इसलिए आप सब्धी लोगों को हमने आमंत्रिक किया है कि आप लोग cœur को के कैसे समयते हैं या क्या इसकी कोई और भी करने के लिए आप सभी का अपनी बात अपसाज़ा कर सकते हैं अपने दे सकते हैं या आपको लगता है कि आप किसी एक विशय पे lecture दे सकते हैं इन में से किसी भी बात पर या कारेशाला आयोजित कर सकते हैं उस सारी बात को आप हमारे साथ साझा करें बिल्कुल open house discussion है किसी तरह का कोई भी प्रश्न कोई चुनौती कोई criticism जो भी है तो सबसे पहले डॉक्टर रविंदर कुमार ग बताना चाहूंगा गीता और भारतिय समिधान इसके उपर बड़ा ठोस काम किया है हलांकि वह पूरा अभी नहीं हुआ है लेकिन उसके प्रियंबल और fundamental rights मेरा ख्याल है उसके उपर उन्होंने परियाप्त काम कर दिया है और वह समिधान जिसके सांस्कृतिक आधार नहीं से उन्हों ने आधार प्रदान किये हैं तो हम दोक्टर रविंद्र जी से जो है वह अपनी शुरू करते हैं जी डाक साहब अ है अब्रेट को अन्म्यूट कर लें सर अ कि नए रविंदर जी अपने को अन्म्यूट करें सर नहीं अन्म्यूट नहीं हुए आप अब अपनी बात को जब आप अपनी बात को जब आप अपनी पूर्ण असरहमती है मेरी जब आप ने यह कहा कि बारतिय समविधान में भारतिय मुल्य नहीं नहीं जी और मेरा काम ही मैं इसीपर कर रहा हूं.. और मैं तो यह पह रहा हूँ कि ऐसा कोई भी भार्चिय संमिधान वे जो द्यू ऊचिसेगें को रूजे है वो भारत्य है यह नहीं जी जी केवल फरक का है कि हमें वो बताया नहीं गया हमें वो पढ़ाया नहीं गया उस धंक से हमें वो समझाया नहीं गया और नहीं जो सबसे लास्ट चाहां मेडिया लिट्रेसी उसमें भी आता है थोड़ा बहुत आता है ऐसा नहीं है यदे टाइमस अफ इंडिया का यदि आप देखे एक कॉलम है उसमें आपको मिलेगा या तर्वस्द आप देखे खुर्श मेरेगा है तो मेरा ये कहना है कि बास्ते में हुआ है दुलभा क्या से और बहुती है डॉला से ने कभी भारतिए ग्रंथों का ध्यन्य किया एक बात दूसरा चुकि जैसे आपने सफ पर्श का तो उससे में सहिमत हूँ कि 200 300 सालों की गुलामी इस में यह कहा गया कि जो भारतिय ग्रंथों यह दिया बात करेंगे तो आप पहुंगा पंत ही क्या लाओ गई कि अभी पंदरा दरे वैस्तों पच्चेस तारीक को होना रिटायर वोगी छुटिया पड़ रहे हैं सुप्रिम कोड के जो जज हैं मानिये निया थी सुन्जा कोल जी उन्हों का अभी बहुत इंपोर्टेंट जज्मेंट आया था आपको मालूम होगी होगा राइट तो उन् जज्मेंट उन्होंने ये कहा कि न्याय की अवधार्ना हमारे लिए कोई नहीं नहीं आए यह तो हमारी प्राचीन काल्थ से है उसके समर्थन में उन्होंने भगवत गीता के चोट्य द्याय के आठ्वें शलो को कोड किया था पृत्रानाय सादू नाम अच्छा अब उन्ह इस तरह से अध्यनी नहीं किये हैं इंट्रेक्शन जिसे हम इंट्रडिस्प्रिय अप्रोच नहीं बना जा हमने एक बात दूसरे बात मैं सिर्फ जानकरी कहना जासे आपने वो गेमिंग की बात की है ना तो मेरे एक मित्र हैं कैथल में है स्कूल टीचर हैं मिस्टर वीजे हैं चावला उनका बहुत काम है उन्हेरे बहुत एक खेल भी बनाई है आप हिंदी भर माला को खेलों से समय सकते हैं मैं आपको उनका नंबर भी भेज़ दूँगा आप उनसे यूर्ट संपर करें सर वह बहुत काम कर रहे हैं इस वारे में ना पिजिया आट दस साल से और पर उनकी कारे को मानने तभी मिल रही है इसी प्रकास जहां फिलम वाली आप बात कर रहे हैं थे जब तो वहां भी मैं आपको दो नाम भेजूंगा एक तो कैथर कहीं है वह पहले फिलम क्रिटी की दे इंडिन एक्सपैस में उनका काफी अध्यन है और एक मेरे मित्रेक बंदार है और बड़े बाइप प्रोफेशन तो वह इंजीनियर हैं लेकिन का शो कर रहा है इसलिए उनका बड़ा अध्यन है तो यह जिनके हम संपर्ख कर सकते हैं आप तो मैं आपको लेकिन आज मैं इसलिए ज्यादा बात नहीं कर रहा हूं कि कल का जो टोपिक है वह ज् इस धरना पर कि ऐसा इसी प्रकार से जैसे आप कहरे दरें हुमन रैट्स की बत कर रहे हैं यह जिए हूंन रैट्स में सर कोई ऐसा मौनवा धिकार नहीं है कि जिसकी प्रिस्थाबना भगवत गीता में ना मिलती हो जो स्टेटे नेवाग डवलमेंट गोल आई हैं वो उनक कि यह तो है लेकिन हमारा कथ्य यह नहीं है कि हम अपने ही गृंतों के आधार पर क्यों नहीं को पॉलिसी या मॉडल डिजाइन करते दिशा है कि जो वहां पर उन्होंने बना के दे दिया हम उसको अपने शास्त्रों में जो कुछ है उसके आधार पर हम डिजाइन करें और फिर वो लोग जो हैं उसको विशक स्विकार करें कि मैं इसको आप व्यक्ति के दिना लेना बड़ा कटू अन्भव बता रहा हूं वह यह है कि यह प्रफेसर आशितोस जी जेंग्यू में होते प्रफेसर तो उनकी बात सुनी जाती अब नहीं सुनी जाएगी यह तो कोई ऐसी बात नहीं है जाना आप जाना आप जी तिए ठीक है और अबिनाश जी यह डॉक्तर सदानंजी या कोई और भी अपनी बात इस सारे संक्षित से वक्तव्य के उबर रखना चाहें तो जी सदानंजी डॉक्टर सदानंजी जी अजारी जी प्रगंडवादी अफ्तात कि वाट इस ता मेनिंग प्रगंडवादी अखंडवादी पांगंडवादी ह। और यह एक फॉर्म आप लोगों के साथ शेर किया है आप उसको भर दीजेगा ताकि नेक्स्ट जो हम लोग टेक अप करेंगे लेक्शर उसमें आप अपनी इंफॉर्मेशन फीड कर सकते हैं और उन इशुस को फिर हम धीरे-धीरे करके टेक अप करते रहेंगे और अगर आप टेक्स्ट पढ़ाना चाहते हैं उसके लिए भी स्वागत है और यदि कुछ और कारिशाला या लेक्चर या जो भी आप चाहते हैं उस तरह की फिर उसमें हम निरलतर विवस्था करते रहेंगे जी डॉक्टर अभिनाश जी नमस्कार सब्सक्राइब नमस्कार आरब में ही संविधान में देखते हैं इंडिया भारत वस्तुता इंडिया शब्द एक नकारात्मक शब्द है जो अंग्रेजों ने भारतीयों को नीचा दिखाने के लिए प्रियोग किया था इसलिए उनका उनकी बराबरी तो हुनी ही नहीं चाहिए हिंदुस्तान या भारत जो शब का प्रियोग उन लोगों के लिए किया था जिन लोगों में ग्यान की कमी है और जिनका आचरण उनकी अपेच्छा नियूनतम माना जा रहा है तो सबसे बड़ी आपत्ति तो हमें संविधान के उस पंक्ति पर है जिसमें लिखा गया है इंडिया देट इस भारत तो यह भी हमें ध्यान में रखना है जूसरी और जब हमारा अनुप्रयोग संविधान के परिफ्रेक्ष में हो रहा है तो कोई आप हम प्रयास करें कि हमारे पास जो शब् aşविक्षित करें कि हमारे सारे आश्या जो सम्विधान में लिख मैंने जो क्या कहते हैं अनुच्छेत हैं और यह सारी चीजें उनके आश्चे का पूर्ण प्रकटी करण हो ऐसे शब्दों का विक्सित करना भी हमारा एक लक्ष हो जाता है अन्य था हम कोई विशेश कारिये नहीं कर पाएंगे अगर उसी को हिंदी में स्विकारी कर लेते हैं यह तो बात सही है कि तत्सम तत्भव देशज और विदेशी शब्द को हम यह अनुसरण कर लेते हैं लेकिन यह था सब्भव हम उनके लिए उप्यूक्त शब्दों का अगर हम अच्छी बात कुछ हो ही नहीं सकती है तीसरी बात यह है कि हमारे मुल को वहां पर रखा गया है और किस प्रकार उनका प्रक्टिकरन होता है इसे भी हमें देखना पड़ेगा और तीसरी बात यह है चौती बात यह है कि हमारे जो शास्त्री जैसे आपने मनुस्मृति की बात की लोगों ने पढ़ा नहीं और उस पर अनेक प्रकार की आलूचना होने लगती है तो हमें यह आवश्यक हम लोगों के लिए बन जाता है वैसे तो मैं नियमित फृफ Mm schw तो मैं प्रयास करता हूं क्योंकि कुछ ऐसे अस्थाल है जहां पर बिना बॉद्ध के स्विकार की हुए उनकी बातों को प्रकट की हुए हम नहीं कर पाते हैं तो बुद्ध ने भी कहा है तो हमें यह भी प्रयास करना चाहिए कि जो अन्य धर्मा वलंबी है उन सभी लोगों के साथ यह सपस्ट करने का प्रयास कि हमारी मनोस्मृती उनके साथ संगती बैठा लेती है विशेशकर वध्ध जो आधूनिक वध्ध है वो हम पर जब्ला मने प्रयास कर रहें सारी चीजों को इन सारी चीजों को घ्यान में रखना पड़ेगा जिससे कि हमारे अंतर बने हमारे और जो लrok अविवस्ता उत्क्रण हो रही है शुन्यता कि इस्तिती हो रही है हम उसके उपर ध्यान करें तभी हमारा कारी सर्थक हो पाएगा यह आपने बहुत महतुपून बात कही है और इसके लिए प्रयास करेंगे और एक बात मैं भी आप से शेयर करना चाहता हूं कि इंडिया शब्द क्योंकि देखिए इंडिया सिर्फ इंडियन्स के लिए इस्ति पहले तो इंडियन उसे कहते थे जो क्रिश्चिन मैरिज से बाहर जो लोग पैदा हुए है जो उनको इंडियन कहा जाता था तो इंडिया इसका इंडिक से तालुक उस तरह से नहीं है क्योंकि अगर इंडिक से तालुक होता तो फिर तो कैनेडा कैनेडियन इंडियन जो है तो बैसी जो मैने पूस्तक का द्यान नहीं है लेकिन लेकिन उसमें मुझे ये बात समझ में आई थी कि भाई हम इंडियन उसको कहते हैं जो कि क्रिश्टियन मेरेच जो होती है चर्च के द्वारा जो की जाने वाली मेरेच अगर उससे बाहर जो पैदा होता है तो एक तरह से गाली है तो मुझे नहीं पता कि यह हमारे समिधान निर्माताओं को यह बात पता थी यहां वो उस तक में लिखा हुआ गलत था मैं नहीं जान हो जाएगा जिस प्रकार हमने लोगों को मलेक्ष की संग्या देते हैं अपने से हीन समझते हैं उसलिए इंडिया शब्ड का जो प्रियोग हुआ है उसी अर्थ में तक्रिव उसी अर्थ है क्योंकि वह जब आप शब्द की वह देखते हैं संस्कृति और उसके जो इतिहास उसको कर देते हैं इसलिए वो सारे शब्द चला देते हैं तो यह बड़ी अजीब सी बात है लेकिन चलिए और दूसरी बात यह है कि कोई भी शास्त्र की जो रचना होती है एक कालखंड विशीश में होती है और वो बुधित करती है उसको देखती है उस समय कि उस में उसका परिमार्जन परिश्करण वी अपेख्षित हो जाता है जो हमारे हां निरंतर होता रहा है तो थोड़ा सा हम अभी यह सारी चीजों पर ध्यान देना पड़ेगा अनुपरियुक्त बनाने में सफल हो पाएंगे मनु स्वहम कहते हैं प्वितियत ध्याय के अंतिम कई लोग परिवरतन करते रहना चाहिए तो यह तो परिमार्जन संशोधन यह सब तो होता ही रहना चाहिए और किसी की कोई बात अगर है तो कोई और को टिपनी करना चाहता हो या नहीं बात हमारे साथ सांची करना चाहता हो वह इसमें रख सकते हैं और नहीं तो फिक कल जो है वो हम एक और चर्चा करेंगे जो कि लोक और शास्त्र के संबंधों पर है लेकिन ये केवल आपको ये दिखाने के लिए था कि जब हम अनुप्रियुक्तता की बात करते हैं तो उससे हमारा अभिप्राई क्या है कि उसको हम प्रैक्टिकल कैसे बनाएं क्योंकि अभी भी एनीपी में जो है वो हमें बहुत बड़ा एक मौका मिला था कि हम परिवर्तन लाएं और संस्कृत शास्त्रों को सुप्रतिश्टित करे प्रियोग परिख बनाएं लेकिन वहां पर भी जिस तरह का बिट्रेल किया गया है वह आप सब को पता है कि वही 75 और 80 साल पुराना स्लेबस खीच करके लगा दिया गया है और कहा कि यह बड़ी मेहनत का काम है राकेश जी आप अपना परिचे दे करके अपनी बात्ता जी कि नमस्कार शर मेरा नाम राकेश रोशन त्रवेती है और संस्कृत से तो मैं सिधा नहीं जुड़ा हुआ हूँ मैं इंजिनिंग बैक्ग्राउंड से संबंद रखता हूँ और मैं जार्खंट से जार्खंट कराने वाला हूँ तो मेरा ये कहना था जैसा भी शर ने कहा कि जो हमारे समतध्धों देशयवी देशयवी सब्द हैं उससे विप्रीत या विपिन अपना समर्पित सब्द बना ले तो केवल समर्पित सब्द बनाने से ही होगा ऐसा नहीं है उसका एक्सेप्टेंस जरुवी है नहीं तो अदरवाज ऐसा हो सकता है कि हम कहीं अलग दिखाई देंगे जो हिंदी सब्द बोले तो कई लोगों को समझ में आता है लगेगा कि ने हम कोई पहाड के टीले पर अकेले बैठे हुए इस तरह से लगेगा दूसरा यह है कि आपका जो प्रयोग है अभी तक इस प्रकार से अप्लाइड वे में मतलब एक अनुपम प्रय क्यों नहीं रखे या हमारे जो भी रिसर्ट स्कॉलर थे उन्होंने क्यों नहीं रखा यह बहुत ही विच्छा बात है सरकार वही सुनती है जो जन भावना रहती है या हम प्रयास करते रहते हैं राममंदीर की भावना भी इतने लंबर समय से लिए इसलिए मानी गई और उ इसमें एक बात और है कि यह शब्दों शब्दावली की बात बिलकुल उचित है भारत सरकार का एक विभाग है सी एस्टीटी पर साइंटिफिक और टेकनिकल टर्मिनोलोजी उसके साथ थोड़ा सा मेरा तालुक है तो वहां पर जो शब्दावली निर्मान किया जा रहा है अंग्रेजी से हिंदी और अन्य भाशों में योग में कहीं भी नहीं आ रहा है तो मेरा उनको यही उनको बार-बार आग्रय हो रहा था कि आप जब अनुवाद करते हैं तो साथ में पूरी एक पंक्ति दें या कि इस शब्दों को प्रियोग कैसे करना है क्योंकि जब तो तो प्रियोग करना नहीं पता हुस्ता तो वह मुख्य भाशा में मुख्यदारा में वह आईगा ही नहीं है यह बात पर लुचे था और इस बात को हम आगे चलके जैसे कैसे हमारी चर्चाएं होंगी उसमें देखेंगे कि इसको कैसे हम इसका प्रियोग करना है कि अगर रशा या उक्रेन चाहें अन्य देशों में जाते हैं जहां पर अंग्रेजी प्रचलित नहीं है तो एक वर्ष दियार्थियों को उक्रेनी भासा या रश्यन भासा शिखाई प्रियोग कर रहे थे धीरे उन्हें सारी चीजों को अंग्रेजी में परिवर्तित करना आरंब किया डच नहीं बोलते हैं दैनिस नहीं बोलते हैं तो यह सारी चीज़ें हैं कि अपने भाशा को सशक्त और समर्थ बनाना हमारा कार्य है दूसरे नहीं करेंगे जिस प्रकार युक्रेन में हमारे विद्यार थी युक्रेनी में पढ़ते हैं रश्यन में पढ़ते हैं रश्या में उसी प्रकार अगर भारत वर्ष में हमारे विद्यार थी यह तकनीकी पिल्पिल ठीक बात है और देखते हैं कि कैसे क्या कर सकते हैं भी बात Sonar आपने अपना हाथ खड़ा किया है आफ कुछ कहना चाहते हैं कि यह और कोई अपनी बात कि अपने को अन्म्यूट करके कह सकते हैं अगर कोई कि कोई सुझाब है या कोई क्रिटिसिस्म है और नहीं तो इस आज के इस कारे को हम यहीं पर पूर्ण करेंगे समाप्त शब्द में प्रियोग नहीं करना चाहता इसके इलावा और भी बहुत सा कि अपनी कुंड़ी में किस परहां से देखते हैं और अनुमान प्रस्थत कर सकते को अपनी जिसले के बारे में और चीजों के बारे में तो बहुत बहुत सारे विशयह हैं बहुत लेकिन यह है कि उन सब को करने के लिए सभी लोगों का सायोग अपेक्षित है तबी वह नमस्कार रामची नमस्ते नमस्ते मैं तो साब प्रसास्मिक शेवां में हूँ और मैंने हमने और डॉक्टर दीपी का कोठारी ने बहुत सारी बनाई है यह जो आपने जैसे इंडिया की बात हो रही थी तो इंडिया पे ही एक फिल्म है डॉक्यूमेंटरी फिल्म है उसको सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद दे दूं कि आप इतना बड़ा काम कर रहे हैं देखिए यह बहुत बड़ा काम है यह जो आपने काम किया है यह मतलब अद्बुद है इसको बोलते हम अपनी दृष्टी विक्सित करना अपनी दृष्टी समय अब तक हमको देखा गय है पश्चिम की दृष्टी से हम उसका सामना करते आए हैं तो उनके पास अपने फॉर्मूला है जिसको बोलते हैं पिजन पिजन हॉल कभूतर खाने बना रखें वह हमारे आइडिया हमारे साहित्य हमारी सब्वेता को उन कभूतर खानों में वह गुसा-गुसा के देखते हैं और उनके पास ग्रीक हो रोम हो या अपनी पुरानी हो या अभी नए जो सिद्धांत उन्होंने विक्सित कर ली हैं उन सिद्धांतों को एपलाई करते हैं हमारे सब्वेता और हमारी संस्कृति और हमारे साहित्य और सब पर जैसे शेल्डन पॉलों के उधारन है अभी कर रहे हैं बहुत बड़ा काम कर रहे हैं कि अपनी वास्तों में इसकी बातें बहुत होती है लेकिन आपका काम देखके मुझे लगा कि आप वास्तों में काम कर रहे हैं अपने अपनी दृष्टी कैसे विक्सित की जाए देखने की भारती दृष्टी कैसे विक्सित की जा गया तो ठीक से मेरी बहुत जिग्यास है इस बारे में तो मैं यह कहना चाहता हूं कि यह काम आगे बढ़े और हम इसमें पूरी तरह से आपके साथ हैं अभी जो भारत और इंडिया वाली बात हो रही थी तो इसे में समिधान निर्माताउं ने बड़ा विस्तार से चर्चा क की थी और लिए इंडिया यह रखा गया था क्योंकि इंडिया जैसे हम युए आज हम में एक उसमित होके हिए गया वहां यह विस्मित हो पिज्मित होगे वह इसानी कोई प्रिमिटीव सभी ताय है वहां आप ऐसा उसको अधिकार में ले लें उसमें लिखा है जैसे मेगस्तिनीज ने लिखा है या कि यह विक्सित सब्वेता थी और इसी तरह से इंडिया का आधर भाव था तो इंडिया के पीछे एक बहुत बड़ा सांस्कृतिक विजय चुकी हुई है उसके कहीं आस्पेक्ट ह इंडिया नाम के पीचे भी हमारा वर्चस विष्व गुरु जो बनना चाह रहे हैं हम इंडिया इंडस सिंटोस सिंटोस चाइनीज हमको सिंटोस बोलते थे ग्रीक हमको इंड़ा बोलते था यह बड़े आदर से और हमको गुरु मानके और यहां शिश्य बेजते थे और हमारे यहां विश्विद्या ले थे तो यह सब चीजों की एक इतिहास है उस इतिहास को बचाने के लिए हमने यह रखा है इसमें काफी डिसकेशन हुआ है लेकिन आपका तो काम को मैं प्रणाम क आउच्टी वालों को भीजा है ताकि वह बच्चों के साथ शेट करें और उनको मैंने कहा है टाइप करने के लिए यह आप लोगों के साथ एक बाड़ कर लें ताकि जो उसकी रिमार्स हैं वो आप दे सकें उन डॉक्यमेंटरी त की और उसके बाद वह देखें अगर प्र प्रश्ण क्योंकि बच्चों को अम नोगों ने इस तरह से ट्रेंट तो किया नहीं होता कि भाई आध में देखना कैसे है यह भी तो सिखाना बड़ा जुरूरी है तो लेकिन चलो कुछ शुरुआ तो हुई यह अच्छा रहे जी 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 सर जी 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 which is very interesting is our world within our borders is a actually a symbolic world that is not understood properly by many people that symbolic Pradika Atmaga Jagat that we have to highlight because of this many people who want to study or who have tried to study our culture they haven't completely achieved what they wanted because of lack of or improper understanding of our symbolic for example if you take Bhagavad Gita symbolically we can look at it in a different way isn't it so I just wanted to point out of this yes but for your information I will be organizing one lecture on Bharti Pratik Vidya because we don't know much about our Pratik yes exactly know about them they are good they are they bring good luck and such kind of things but what meaning they do have and what is the philosophy behind them we need to discuss that also so we'll organize one discussion on this Bharti Pratik Vidya yes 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 this is really good suggestion yes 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 we can do some requests for today and at the moment we'll get to हैं तो आप सब का मैं आभार वेक्ट करता हूं कि आप लोगों ने समय निकाला और इस सारे विशय के साथ जुड़े और मैं मेरा निवेधन रहेगा आग्रे रहेगा कि आप लोग आगे इसी तरह से जुड़ते रहें और चर्चा में प्रतिभागिता करें और यह कोई आवश्यक नहीं कि मेरी बातों से कोई सहमत हो आप अपना विचार रख़ें और देखें कि कि किस तरह से हम भारती होने के नाते भ तो कल थाड़े दस बजे मिलते हैं इसी तरह से एक घंटे की एक संग्षित चर्चा और रखेंगे और कल का जो देखी लिया है कि लोग एवं शास्त्र के जो संबंद हैं कि हम शास्त्र शास्त्र की बात करते हैं लेकिन लोग के साथ उसका संबंद क्या है इस विश्व को कल ह देंगे तो यह नहीं सब शब्दों के साथ आप सब का बहुत-बहुत आवार धन्यवाद थैंक्यू सू मच और जी सब्सक्राइब गूगल फॉर्म और किसी ने फॉर्म नहीं बढ़ा तो प्लीस वह फॉर्म भर दीजेगा मैडम शिखा या मैडम मिनाक्षी अगर आप मे सब्सक्राइब करने जा रहा हूं